हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप लोग भी अपने लिए कोई नया सैमसंग का स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में और कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा, तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। थर्ड नंबर पे आता है हमारा Samsung Galaxy M zero two S, जिसे नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में थ्री जी बी रैम और thirty two G B storage वाले वेरियंट को बाई कर सकते हैं। गैलेक्सी के एम जीरो टू एस का सबसे बड़ा एडवांटेज है इसकी बैटरी। पाँच हज़ार एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। बड़ी बैटरी के साथ साथ पंद्रह वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो गैलेक्सी के एम जीरो टू एस में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की एक H D plus T F T display देखने को मिल जाती है। जी हाँ, टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जबकि इस प्राइस रेंज में और बहुत सारे स्मार्टफोन उसमें आप लोगों को I P S display देखने को मिलती है, जो कि गैलेक्सी के एम जीरो टू एस का एक माइनस पॉइंट भी कह सकते हैं। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। थर्टीन मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे टू प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं with L E D flash light के साथ। वहीं सेल्फी के लिए फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस में अगर नजर डाली जाए तो गैलेक्सी के एम जीरो टू एस में वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज वाला क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी का एक एवरेज परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही गैलेक्सी के एम जीरो टू एस में आप लोगों को कोई फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलता, जो कि इस स्मार्टफोन का दूसरा सबसे बड़ा माइनस। अगर आप भी पंच होल डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन को काफी ज्यादा पसंद करते हो और लेना चाहते हो कोई नया पंच होल डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन, खासकर सैमसंग का ही हो, तो सेकंड नंबर पे आता है हमारा सैमसंग गैलेक्सी एम इलेवन, जिसे नौ हज़ार छह सौ निन्यानवे रुपए के प्राइस में थ्री जी बी रैम और थर्टी टू जी बी storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। गैलेक्सी के एम इलेवन में आप लोगों को सिक्स पॉइंट फोर इंच की एक H D plus T F T display देखने को मिल जाती है। वैसे डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती, पर डिस्प्ले में पंच होल होने की वजह से डिस्प्ले की जो क्वालिटी वो इतनी समझ में नहीं आती है। वहीं गैलेक्सी के एम इलेवन में भी आप लोगों को क्वालकॉम स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी का एक एवरेज परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो फाइव थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। फिफ्टीन वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ U S B type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कैमरा सेगमेंट पे अगर नजर डाली जाए तो गैलेक्सी के एम इलेवन में भी आप लोगों को बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। मेन प्राइमरी कैमरा थर्टीन मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, बाकी के दो कैमरे फाइव प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं with L E D flash light के साथ। वही सेल्फी के लिए एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि दस हजार रुपए से कम के प्राइस में आप लोगों को पंच होल डिस्प्ले के साथ साथ एक अच्छा कैमरा सेटअप भी देखने को मिल जाता है, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस रेंज में कहीं ना कहीं एक अच्छा स्मार्टफोन बन जाता है।
सैमसंग का कोई ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो फर्स्ट नंबर पे आता है हमारा सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेल्व। वैसे तो गैलेक्सी के एम ट्वेल्व का जो प्राइस अभी है वो ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास है, पर जब भी अमेजॉन पर सेल स्टार्ट होती है तो इसका प्राइस नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये हो जाता है। वही गैलेक्सी के एम ट्वेल्व के अगर एडवांटेज की बात करी जाए तो कम से कम प्राइस में ये एक one of the best smartphone है, क्योंकि आप लोगों को गैलेक्सी के एम ट्वेल्व में अड़तालीस मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के तीन कैमरे five plus two plus two megapixel के मिल जाते हैं with L E D flash light के साथ। वहीं सेल्फी के लिए आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो सिक्स थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। फिफ्टीन वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ U S B type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो गैलेक्सी के एम ट्वेल्व में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की एक H D plus T F T display देखने को मिल जाती है, पर डिस्प्ले में नाइंटी हर्ट्ज होने की वजह से डिस्प्ले की क्वालिटी इतनी समझ में नहीं आती और डिस्प्ले काफी स्मूथ बन जाती है। परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो गैलेक्सी के एम ट्वेल्व में सैमसंग का एक्सिनोस एट ऑक्टा का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि ऑल ओवर अगर देखा जाए दस हजार रुपए या फिर ग्यारह हजार रुपए के प्राइस में ये एक one of the best smartphone बन जाता है। सिक्योरिटी वहीं सिक्योरिटी फीचर के लिए गैलेक्सी के एम ट्वेल्व में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है।